नमस्ते, स्वागत है आपका स्पाइस बॉक्स में। हमारी कर्नाटक की ट्रेडिशंस में खासकर त्योहारों में जो सब्जी ज़्यादा बनती है वो है उसली। उसली बनाते हैं बहुत भिन्न प्रकार से। चने की उसली, हरे चने की उसली, अवरेकाल उसली, वैसे ही बहुत सारी भिन्न प्रकार की उसलियाँ बनाई जाती हैं। और गणपति के त्योहार में हम अक्सर बनाते हैं कडलेकालु उसली या चने की उसली। क्योंकि भगवान गणेश को चना बहुत ज़्यादा पसंद है तो ये उसली बनाई जाती है नैवेद्य के रूप में और सब में बांटी जाती है। कडलेकालु उसली बनाने की सामग्री इस प्रकार है: चना, कसा हुआ सूखा नारियल, हल्दी, सूखी लाल मिर्च, नमक, शक्कर, राई के दाने, उड़द दाल, हींग, हरी मिर्च, नींबू का रस, धनिया पत्ता और कड़ी पत्ता। कडलेकालु उसली बहुत आसानी से बन जाती है, लेकिन आपने इस चने को आठ घंटे तक भिगोया होना चाहिए। अब मैं गैस को चालू करूंगी। चने को पानी के साथ डालूंगी प्रेशर कुकर में। जितना पकने के लिए ज़रूरी है उतना पानी डालिए। डालूंगी नमक स्वादानुसार, थोड़ी हल्दी। इस प्रेशर कुकर की तीन सीटियां बजने तक हम इसे पकाएंगे। चने अब पक चुके हैं। तड़का तैयार करेंगे। पहले थोड़ा तेल डालूंगी। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है। डालूंगी थोड़े राई के दाने। राई के दाने अब तड़तड़ रहे हैं। अब मैं डालूंगी हींग, उड़द दाल, कड़ी पत्ते, थोड़ी हल्दी, एक सूखी लाल मिर्च, हरी मिर्च, थोड़ा कसा हुआ नारियल। अगर आप कसा हुआ नारियल डालते हैं तड़के तैयार करने के समय तो ये टिकेगा लंबे समय तक, ये बिगड़ेगा नहीं। अगर आपको खाना है लगभग आधे घंटे में, आप पूरे व्यंजन को तैयार करके फिर ऊपर से कसा हुआ नारियल डाल के खा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आप इसे शाम को बनाकर रात को भी खा सकते हैं। अच्छे से भून लीजिए ये कसा हुआ नारियल।
अब मैं इसमें चने डालूंगी, अच्छे से मिलाऊंगी ताकि सब अच्छे से घुल जाए। इसमें थोड़ी सी शक्कर छिड़केंगे स्वादानुसार। मैं शक्कर डाल रही हूँ क्योंकि व्यंजन की जो तिखाई है हरी मिर्च और सूखी लाल मिर्च डालने से वो कम हो जाए। ये Kadlekalu Usli अब तैयार है। गैस मैं बंद कर रही हूँ। अब मैं ये उसली पर डालूंगी थोड़ा सा नींबू का रस। इसको मिलाने के बाद स्वाद और भी बेहतर हो जाएगा। मैं इसे गार्निश करूंगी धनिया पत्तों के साथ। जब मैं इसे पका रही थी तब मैंने नमक डाला था। अगर आपको चाहिए तो अभी आप नमक डाल सकते हैं। अब क्या आप तैयार हैं उसली चखने के लिए? चना अपनी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और इसीलिए जब आप इसे ऐसे पकाते हैं तो वो अपनी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा पौष्टिक और सेहतमंद हो जाता है।